हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे हम, जो कि मैंने आपको लास्ट वीडियो करवाई थी आपको, वो बुद्धि के मापन से रिलेटेड, जिसमें मैंने आपको कुछ बुद्धि के आईक्यू बताए थे सात प्रकार के, जिसमें मैंने आपको सातवां जो प्रकार बताया था मेंटल रिटार्डेड, यानी कि मानसिक विकार। उस प्रकार के बच्चों को कितने भागों में बांटा जा चुका है या कितने भागों में उसको बांटा जा सकता है, किन किन लेवलों पर, उनके बारे में बात करेंगे। अगर आपने लास्ट वीडियो जो आपको देखी होगी तो आपको इसके बारे में पता होगा, नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है और अलग में चैनल में से मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, आप वहां जाकर इस वीडियो को देख सकते हो। ओके, तो आज इस वीडियो को देखते रहेगा, आपको मानसिक विकार से रिलेटेड जितने भी डाउट क्वेरी होगी आपकी वो सारी की सारी दूर हो जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो लास्ट वीडियो में मैंने जो आपको आईक्यू बताई थी, वो आईक्यू बताई थी आईक्यू 70 से कम जिस बच्चों की होगी ना, वो कौन से लेवल पे आ जाता है आपके मेंटल रिटार्डेड पे, यानी कि मानसिक विकार के बच्चों पे। और ये पूरे विश्व में कितने प्रकार के बच्चे होते हैं, 2.2% बच्चे होते हैं। तो इन दो पर पॉइंट दो प्रतिशत जो बच्चे होते हैं इनको अलग-अलग लेवलों पे बांटा गया है, तो उसी के बारे में आज बात करेंगे। तो आज का जो टॉपिक शुरू होता है हमारा, यहाँ से शुरू होता है मानसिक विकार, मेंटल रिटार्डेड। तो जितने कितने प्रकार के होते हैं, तो ये टोटल चार प्रकार के होते हैं, अलग-अलग स्टेज पे जीरो से लेकर सत्तर तक। पहले जैसे कि मैंने आपको बताया मानसिक विकार होता क्या है, तो वो शाब्दिक अर्थ में बोल सकते हो आप, वह बच्चे जिनकी आईक्यू सत्तर से कम होती है वह मानसिक विकार वाले बच्चे होते हैं या कहलाए जाते हैं। ओके, ये तो आपकी एज ए शाब्दिक अर्थ रूप में उसका परिभाषा होगी। इसी को कुछ विशेषताएं होती हैं, मतलब मानसिक विकार वाले बच्चों की कुछ विशेषताएं होती हैं। क्या होती हैं? देखो, ऐसे बच्चों की मानसिक क्षमता सामान्य से क्या होती है, बहुत कम होती है। जैसे सामान्य जो मैंने आपको बताया था औसत कितनी होती है, नब्बे से लेकर एक सौ दस के बीच में, तो उनसे कितनी कम है, बहुत कम है, सत्तर से बिल्कुल नीचे आ गई है। यह बच्चे अधिक सुझावशील होते हैं, पूछ-पूछ कर कार्य करते हैं बहुत। क्यों? क्योंकि मेंटल रिटार्डेड है, इस प्रकार के बच्चों को अपने कार्य पर विश्वास नहीं होता है, इसलिए इसलिए ज़्यादा सुझावशील होते हैं, ज़्यादा पूछ-पूछ कर कार्य करते हैं। इन बच्चों की पहचान जो होती है विकासात्मक अवस्था में हो जाती है, मतलब अलग-अलग स्टेज में इनको डिस्ट्रीब्यूट करा गया है। अलग-अलग स्टेज, जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता रहता है उनकी स्टेजों का, उनकी ये खामियों का या खूब आपकी इस कमियों का पता लगता रहता है। इसलिए इसकी पहचान कहाँ होती है, विकासात्मक अवस्था में होती रहती है। और इन बच्चों का संज्ञानात्मक विकास जो होता है, यानी कि जो दिमागी मानसिक विकास जो होता है वो बहुत कमजोर होता है। क्यों? क्योंकि आईक्यू इनकी सत्तर से कम है, इसलिए तो इनको मेंटल रिटार्डेड कहा गया। अगर इनका प्रॉपरली माइंड काम करता तो ये क्या कहलाते हैं आपके औसत या उससे ऊपर जा सकते थे। इसलिए इन बच्चों में जो संज्ञानात्मक विकास होता है, यानी कि चिंतन मनन सोचने चिंतन करने की जो शक्ति होती है वो क्या होती है, बहुत कम होती है।
अब बात कर लेते हैं मानसिक विकार के बच्चों को कितने प्रकार में बांटा गया है। तो टोटल चार प्रकार में बांटा गया है। पहला क्या है, अल्प बल मानसिक विकार, जिसे इंग्लिश में आप माइल्ड मेंटल रिटार्डेड कहते हो, मतलब थोड़ा बहुत है ये। तो इस प्रकार के बच्चों की जो आईक्यू होती है वो कितनी होती है, पचपन से लेकर आपकी उनहत्तर तक, 55 से लेकर 69 तक जिसकी आईक्यू होगी वो बच्चा क्या कहलाएगा, अल्प मानसिक विकार कहलाएगा। और इस प्रकार के जो बच्चे होंगे वो 2.2 में से पिचासी प्रतिशत, यानी कि आपके पूरे विश्व में 100 बच्चे हैं तो उसमें से अगर तीन बच्चे मेंटल रिटार्डेड हैं तो उनमें भी आपका 85% यानी कि मोर देन आपके तीन में से दो बच्चे क्या होंगे, वो क्या कहलाएंगे, आपके माइल्ड मेंटल रिटार्डेड कहलाएंगे, मतलब उनमें कम विषमताएं होती हैं उस प्रकार की। ओके, यह बच्चे प्रशिक्षण के बाद विश्वास के साथ अपना कार्य को कर लेते हैं, यानी कि अगर इन बच्चों को ट्रेनिंग दी जाए प्रॉपरली तो ये बच्चे जो होंगे वो अपने कार्य में पूरा विश्वास के साथ करेंगे और उनमें अच्छा आत्मविश्वास होता है अपने कार्य को लेकर। यह पढ़ाई के योग्य नहीं होते, लेकिन इनको पढ़ाएंगे तो कहाँ तक पढ़ सकते हैं, ये केवल प्राइमरी तक यानी कि प्राथमिक लेवल तक पढ़ सकते हैं। इन बच्चों का वैवाहिक जीवन हो सकता है। तो मतलब ये मेंटल रिटार्डेड जो बच्चे होते हैं ना, ये ज़्यादा विकसित यानी कि जितने भी बड़े हो जाएं, जैसे ऐसे पूरा युवा बन जाएं, लेकिन इनकी जो एज होती है यानी कि देखो पूर्ण वयस्क होने के बाद भी इनका मानसिक क्षमता जो होती है वो आठ से लेकर दस वर्षों के बच्चों के बराबर ही रहती है। मतलब पूरा विकसित होने के बाद ऐसे 18 साल 21 साल का हो जाएगा बच्चा तो भी वो क्या कहलाएगा आपका आठ से दस जो एज के बच्चे होते हैं, वर्ष के बच्चे होते हैं, उनकी तरह उनका मानसिक होगा, उनका उनकी तरह उनका माइंड होगा। जैसे एज ए एग्जाम्पल के रूप पर आपने फिल्म देखी होगी कोई मिल गया, उसमें जो ऋतिक रोशन था वो फुल एडल्ट था, लेकिन उसकी एज किसके बराबर थी, ग्यारह बारह बच्चों के उम्र के बराबर वाले बच्चों के बराबर उसकी एज थी। तो इसलिए इस बच्चों का जो वैवाहिक जीवन होता है यानी कि इस प्रकार के बच्चों का शादी हो सकती है, वैवाहिक जीवन इनका हो सकती है। ओके, तो ये कुछ इनके खूबियां या खामियां कह सकते हो आप। तो पहला आपका क्या कहलाता है, अल्प बल मानसिक विकार। दूसरा हो जाता है आपका सामान्य मानसिक विकार, जिसे आप इंग्लिश में मॉडरेट मेंटल रिटार्डेड कहते हो, जिसकी आईक्यू 40 से चौवन के बीच में होती है। तो जिन बच्चों की आईक्यू 40 से चौवन के बीच में होगी वो आपके सामान्य मानसिक विकार वाले बच्चे कहलाएंगे। और ये पूरे विश्व में जो 2.2% मेंटल रिटार्डेड होते हैं उनका 10% ये इस प्रकार के बच्चे उनमें होते हैं। इनमें क्या खामियां होती हैं, तो यह बच्चे प्रशिक्षण के बाद मतलब ट्रेनिंग के बाद कार्य कर लेते हैं, लेकिन इनका कार्य करने पर पूरा विश्वास नहीं होता इनको कि जो कार्य किया गया है वो सही करा या नहीं करा, या मैं इस कार्य को कर सकता हूं या नहीं कर सकता। ट्रेनिंग तो इनको दी जाती है, ये ट्रेनिंग लेते भी प्रॉपरली है, लेकिन इनको अपने काम के ऊपर पूरा भरोसा नहीं होता है।
इन बच्चों का वैवाहिक जीवन नहीं होता और ना ही ये पढ़ाए जा सकते हैं। ओके, ध्यान रखिएगा, केवल जो आपकी पहली स्टेज थी, पहला आपका मानसिक विकार था, उसी को जो अल्पसंख्या था उसी को पढ़ाया जा सकता था, बाकी तीनों को नहीं पढ़ाया जा सकता था और बाकी तीनों की वैवाहिक जीवन भी नहीं होती है। तीसरा होता है आपका गंभीर मानसिक विकार। ये क्या था, इसको आप इंग्लिश में सर्वर mentallyretarted कहते हो, जिनकी आईक्यू 25 से 39 होती है। ये इनके प्रकार के बच्चे जो होंगे वो गंभीर मानसिक विकार से ग्रस्त होंगे, जो कि पूरे 2.2% के जो आपका पूरा 100% आप उसको मानोगे तो 3.5% इस प्रकार के बच्चे होते हैं उनमें। ये बच्चे पूरे जीवन भर संयोगी के साथ रहते हैं, मतलब इनके साथ हमेशा एज ए चाइल्ड केयर हमेशा कोई ना कोई एक नर्स हमेशा नर्सिंग रहती ही रहती है। तो ये जीवन भर पूरे किसके साथ रहते हैं, सहयोगी के साथ रहते हैं और ये किसी भी प्रकार के उद्दीपन के प्रति थोड़ी बहुत प्रतिक्रिया करते हैं। मतलब आप इनसे कुछ पूछोगे, कुछ बताओगे तो उसमें थोड़ी बहुत प्रतिक्रिया करेंगे, प्रॉपरली जवाब ये नहीं दे पाते हैं। ओके, और इनकी आईक्यू कितनी होती है, 25 से लेकर 39 के बीच में। तो अगर आपसे पूछा जाए वह बच्चे कौन से, उन बच्चों की आईक्यू क्या होती है जो नर्सिंग केयर में रहते हैं, तो 25 से लेकर 39 हो तो वो टिक करोगे, या 25 से कम हो तो वो टिक करोगे, वो दोनों नर्सिंग के साथ ही रहते हैं। ओके, नेक्स्ट है गहन मानसिक विकार। ये क्या होते हैं, प्रोफाइल्ड mentallyretarted इनको इंग्लिश में कहा जाता है, जिनकी आईक्यू 25 से कम होती है। और इस प्रकार के बच्चे पूरे विश्व में कितने हैं, 1.5% ही केवल बच्चे हैं इस प्रकार के। ओके, ये बच्चे जो होते हैं वो जीवन भर संयोगी के साथ रहते हैं। तो ऊपर वाला भी पूरे जीवन भर संयोगी के साथ रहता है और ये भी पूरा जीवन भर संयोगी के साथ रहता है, नर्सिंग केयर में रहता है। इनको केयर करने के लिए कोई ना कोई 24 घंटे चाहिए होता है। इनकी पहचान शैशवावस्था, यानी कि जब शैशवावस्था क्या होती है, जन्म से लेकर 2 वर्ष, तो 2 वर्ष तक इसकी पता चल जाता है कि बच्चा गहन मानसिक विकार का है या नहीं है। तो डायरेक्टली क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है कि गहन मानसिक विकार का पता कब तक पता चल जाता है, तो शैशवावस्था हो तो वो टिक करोगे, 2 साल हो तो उसको टिक करोगे। ओके, वहां तक पता चल जाती है। और यह किसी भी उद्दीपन के प्रति कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दिखाता है। गंभीर मानसिक विकार वाला थोड़ी बहुत प्रतिक्रिया दिखाता था, लेकिन यह बिल्कुल भी प्रतिक्रिया नहीं दिखाता है उनके प्रति। किसी से भी कुछ भी इनसे पूछ लोगे, बताओगे, वो कुछ प्रतिक्रिया वो अपनी नहीं देते हैं। यह शरीर से बड़े बेढंगे होते हैं, मतलब आपके देखा होगा शरीर इनका बड़ा अटपटा सा बना होता है, अलग अलग सा ही होता है। अब देखो यहाँ पर अलग सा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इनका शारीरिक ढांचा होता है वो थोड़ा अलग सा बन जाता है दिन पर दिन। ओके, यह अल्पजीवी होते हैं, मतलब सही तरीके से आपकी बातों को ग्रैप नहीं करते और सही तरीके से अपनी बातों को समझा नहीं पाते, इसलिए इनको अल्पजीवी, ये इनके साथ साथ इनको जड़ बुद्धि भी कहा जाता है, जिसको आप इंग्लिश में ट्रांसलेट करोगे तो इडियट कहा जाता है इनको। ओके, ये कहा गया है, समाज जो है वो इस प्रकार के इन बच्चों को बोलता है। ओके, ये सारे के सारे Psychology टर्म है, कोई बच्चा इन पर दिल पर ना ले इन चीज़ों को। बस मैं आपको इन चीज़ों के बारे में ज्ञान दे रहा हूँ, सूचना दे रहा हूँ, आपको अवेयर कर रहा हूँ कि इस प्रकार के क्वेश्चन, मेरी किसी को भावना को ठेस पहुँचाने की कोई मेरा मतलब या कोई मेरी भावना नहीं होगी, ओके, और ना ही है मेरी, तो ध्यान रखिएगा। बस मैं आपको इस चीज़ के बारे में ज्ञान दे रहा हूं कि इन बच्चों को अल्पजीवी और इन बच्चों को जड़ बुद्धि कहा गया है समाज के द्वारा। ओके, तो ये चार प्रकार की स्टेजों में बांटा गया है बच्चों को, और इन बच्चों को यानी कि मानसिक विकार बच्चों को समायोजित करने के कुछ उपाय भी हैं, मतलब उनको किस प्रकार से संभाला जाए उसके कुछ उपाय भी हैं। लेकिन वो किस बच्चों को, ध्यान रखिएगा, केवल पहली और दूसरी स्टेज के, यानी कि जो पहला मैंने आपको अल्प संख्या वो आपको बताया था, अल्प बल बुद्धि विकार वाला, मानसिक विकार वाला, और दूसरा मैंने आपको क्या बताया था, सामान्य वाला। तो ये जो दो थे यानी कि पहला और दूसरा, उन्हीं दो बच्चों के ऊपर ये कैपेबल है, बाकी दो के ऊपर यानी कि गंभीर और गहन वाले के ऊपर ये एप्लीका, एप्लीकेबल नहीं है। ओके, तो आपका अगर आपसे पूछा जाए कि मानसिक विकार वाले बच्चों को समायोजित करा जा सकता है, तो केवल ऊपर वालों को समायोजित करा जा सकता है, मतलब कुछ हद तक बदला या ठीक करा जा सकता है, जो कि पहला था आपका अल्प बल और दूसरा था आपका सामान्य। ओके, तो ध्यान रखिएगा इस बात को, जो ये मैं बता रहा हूं समायोजित करने का उन दोनों के लिए, बाकी नीचे वालों को नहीं किया जा सकता। ओके, पहला, उनके कैसा व्यवहार करना चाहिए आपको, सहानुभूति पूर्वक व्यवहार करना चाहिए। जो भी बच्चा पूछे करे या फिर किसी भी प्रकार की वो प्रतिक्रिया करे तो आप उसको डांटना या फड़कारना नहीं है, उनको एज ए सहानुभूति बिल्कुल विवेक के साथ अपने उनको समझाना है, उनके साथ व्यवहार करना है और साथ ही साथ सामाजिक पुनर्बलन देना है। मतलब बाहर एज ए किसी भी प्रकार के बच्चों के साथ वो तालमेल बिठाकर इधर उधर खेलता वेलता भी है या किसी के साथ रहता है, तो कोई ऐसा ध्यान रखें कि किसी भी प्रकार का सामाजिक उसमें किसी भी प्रकार की कोई उसकी क्या करें, मजाक ना बनाए, मजाक ना उड़ाए, उसको हमेशा सामाजिक पुनर्बलन मिलता रहना चाहिए परिवार के साथ साथ बाहर से भी। ओके, ध्यान रखिएगा इस बात का। नेक्स्ट है सरल विधि से प्रशिक्षण, यानी कि उनको जब प्रशिक्षण ट्रेनिंग दी जाए तो इस बात का ध्यान रखा जाए कि सरल विधि से बताई जाए सारी चीजें, टिपिकल करके ना बताई जाए, क्योंकि वो सामान्य से भी नीचे वाले बच्चे हैं। तो बिल्कुल as a play web method से भी आपको उन चीजों को बताना चाहिए, सारी चीजों को करके दिखाना चाहिए बिल्कुल सरल विधि से। ओके, नेक्स्ट है, किसी भी विषय को क्या करना चाहिए, छोटे छोटे भागों में बांट कर सिखाना चाहिए। जो औसत वाले बच्चे होते हैं उनको भी इसी प्रकार से बताया जाता है, तो वो ये तो उनसे भी नीचे वाली बुद्धि लाभ दिखे हैं। ओके, तो इन बच्चों को बहुत चीज ध्यान रखिएगा, छोटे छोटे भागों में जब आप, आप बांट कर पढ़ा रहे होते हो तो उसके साथ साथ उसको एक्सप्लेन भी करते रहिएगा, उसे बताते भी रहिएगा क्या क्या हो रहा है। ओके, तो इन चीजों के साथ उन बच्चों को, शुरू के दो स्टेज वाले बच्चों को आप समायोजित कर सकते हो, थोड़ा उनको ठीक कर सकते हो, पूरा प्रॉपरली ठीक नहीं किया जा सकता, थोड़ा कंट्रोल में उनको रख सकते हो आप। ओके, तो ये थे आज आपके मानसिक विकार से रिलेटेड कितने प्रकार के होते हैं और उनको समायोजित कैसे किया जा सकता है। ओके, अब नेक्स्ट क्लास में जो हम बात करेंगे बुद्धि मापन के आपके कितने प्रकार हैं और कौन कौन से टेस्ट बनाए गए थे बुद्धि को मापने के लिए। पहले जो मैंने आपको बताया था वेस्लर वाला या बिनेट साइमन वाला, उसी से रिलेटेड वो भी थोड़ा बहुत है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। अगर आपने इस चैनल को अब तक Subscribe नहीं करा तो जल्दी से Subscribe कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।